हाई गाईज वेल्कम बेक टू भोजपूरी चिलीज 2.0 गाईज आज हम लोग देखने वाले हैं मनी मिराज न्यूज चैनल से पुष्पाराज हग दिया साल भाई इंसान है सब में एक्स क्रीटरी सिस्टम होता ही है ना जो खाओ गए वो निकलेगा भी किदर को मनी मिराज वाइन्स कॉमेडी अगु आई टू बैंड बाराथी 5 मनी मिराज कॉमेडी वीडियो स्टार्ट करते हैं यह वीडियो इसकी ओरीजिनल लिंक आपको दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी यू चैनल लेट्स स्टार्ट द वीडियो जाती हूं मैं अरे तुझ आ रहे हैं यह बड़े अई पार पूछने थे क्या आपके गर में चिंटू है नहीं बस मेरे को एक मोका देंगे चिंटू हो जाएंगे थि डिएकि अगर कभी गलती से मेरि गरल्फरेंड बन गई तो मैं उसे पीला फक्त दूंगा क्यों क्यों क्योंकि लाल फक्ता उड़ जाता है हवा के जूके से तलक त्यज् jurisdictions है तो तू क्या करएंगा मैं चप्पल उठाएंगा वर भाग जाएंगा मेरी हाँ अगर आपकी पतनी ज़्यादा किच-किच करे तो चप्पल उठाओ और पैन के बाहर निकल जाओ बाकी जो आपने सोचा ना उसके लिए जिगराची ये क्योंकि चप्पल का बदले बेलान भी पड़ती है ठीक है एक काम था या हाँ बोलना सुन मेरे दोस्त अगर तु कहीं खो गया तो मैं अकेला रोलूँगा और अगर तु मर गया तो मैं यही बोलूँगा मर नी जोरो अरे उसको बहां सही माम देखे दिल से आ मेरी जाए नमसकार इसबार चुनाओ मैं आपके गाउ से लड़ रहा हूँ मताये क्या समस्या आपके गाउ में हमारे गाउमे नेताजी दोही समस्या है दाये पहली समस्य है कि यहाँ पे हॉस्पिटल नहीं है अपके गाव में है रो इस गाव में तक कल एक होस्पिडल बनना चाहिए जी होस्पिडल तो बन जाएगा दूसरी समस्था क्या है दूसरी समस्था यह है यहाँ पर टावर में फोल नहीं लगए आप फोल कई से कि अगर जिंदगी में कभी नीद ना है मेरा बाई तो एक पैग मारने का और सो जाने का मेरा बाई लेकिन यह तो हाँ बाई अरुन का प्यार है प्यार तो उसनी किया हमने तो बस दिल लगी कि तट्स वेशिस कि पहले मेरा दोस्त भी बहुत बड़ा चूतियाद था कि था का मतलब जानता है ना जब पूरी दुनिया आपके सामने खड़ी हो तो घबराव मत तम पीछे मुण के सेल्पी ले लो पूरी दुनिया तमारे पीछे खड़ी हो जाएगी जब तक कड़े हो के सेल्पी लोग कि अप्रे में आगे निकल जाएगी तो क्या गारी चला रहा है तु अपनी जिंदिगी में का बनेंगो डॉक्टर गुडवी अथी करिंछ और तु का बनेंगा मैं बनूगौाट आट नग्वादी ने अप्षे है अर तु का बनेंगा भई वह सबसुत पहले आतंगड़ी मेरी दरफ देखो आखे खोलिए जुबान दिखाइए अब देखिए आप डारेक्टी को जाएंगे ठीक है भाई आजकल की लड़कियों के स्टेटस तो देख माई डैड इस माई रियल हीरो ना हमारे पापा तो आतंग वादी है देखना भाई कौन सला हमरा घौरे को अदेले बाकादून हम लोग के बीखे बीखे गारी देवानी कौन को लग अरे इता सरस और जुट बाद बाद आच्छा हाली पाता चल जाए दे ना मुह माए गान प नहीं बस एक बर एहमदाबाद तक गया हूं सूरत भी देख लो मैडम ने अपनी नहीं देखी है आदो गई चीरत देखी है मतलब सूरत देखके प्यार करेंगी आप सूरत देखके अगर प्यार करोगी ना बेटा तो कई बार जो नकाब के पीछे असली चेहरा होता है ना बहुत ज़्यादा बायानक हो सकता है ठीक है तो कभी भी चेहरा देखकर किसी सो प्यार नहीं करना एक आदल लोग तो मानी जाओ बात एक वह वाली वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी थी जिसमें बोलते है कि हां अरे बाई एक काम था 10,000 रुपे जैसे ही मांगने होत है मुझे भी चाहिए भाई काम मिलेंगे चल वीक मांगे चल रहे है ऐसे थोड़ी तो पैसे मिल जाएंगे यार मैनत करनी पड़ती है काम करना बढ़ता है और जब तक आप मैनत नी करेंगे काम नी करेंगे मतलब जैसा भी काम हो लेकिन करना पड़ता है ठीक है बिना हाड़ वर्क के कभी भी आपको अच्छा फल नहीं मिल सकता है एक दूसरी बात वो नेता जी की पोल बड़ी तमीज से खुली बहुत अच्छी तरीके से बड़ा फोन लगा के सुनो यहां पे हॉस्पिटल बनना चाहि है और दूसरा उनके गाओं में टावर नहीं है अब फोन कई सकी है जुट बोलता है जाले वोट के चक्कर में जुट बोलता है ऐसे नेताओं को ना सबक सीखना मतलब सिखाना बहुत ज़्यादा जरूरी है ठीक है क्योंकि यह लोग बस मैं सची बताऊं सिर्फ लूटने पर रहते हैं है ताइम पर ऐसे आएंगे आपको नेताओं की असलियत देखने के लिए ना पंचायर 2 मूवी देखने चाहिए मतलब वैब सीरी पंचायर 2 आई होब सबने देखी होगी है और नहीं देखी है तो प्लीज जाकर देखो तो असलियत पता चलेगी कि यह विदा काफी मज़ेदार सीरीज है वो विल्कुल एकदम डाउन टू अर्थ और दूसरी बात यहां पर एक वो सेल्फी वाला एक तो बार बार बोलते हैं कि अगर दुनिया आपके आगे जा रही हो तो पीछे घूम कर सेल्फी ले लो अरे सर जी उसमें खाली मुंडी मुंडी आतंगवादी को बताऊंगा आतंगवादी बनना है और अगर दिमाग में खयाल आ भी रहा है तो फटाफट उसे निकाल दो क्योंकि यह कीड़ा बाद में तुम्हारा फॉजी निकाल देंगे या तो तुम सुदर जाओगे या तो तुम उपर जाओगे तो बहुत पसंद आया होगा अगर अच्छा लगाओ दें प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना मैं मिलूगे नेक्स वीडियो में बाइबाए